कोकोनट कुकिस बनाने के लिए मैंने यहां पर आदा बोल में घी लिया है आदा बोल मैंने यहां पर पिसी हुई शुगर लिए है आधा बोल मैंने यहाँ पर ग्रेटिड कोकोनेट लिया हुआ है एक बोल में मैदा लिया हुआ है अगर आप मैदा नहीं चाहते आटे का यूज़ कर सकती है आधा चम्मच मैंने यहाँ पर बेकिन पाउडर लिया हुआ है और थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ कोकोनेट तो सब से पहले आधा चमबच घी को हम एक बड़े बॉल में डालेंगे इसमें PCV चीनी को मिक्स कर लेंगे हम दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसकी कंसेंस्टेंसी इस तरही किसे हो जाएगी अब हम इसमें एक चमबच मैदा मिक्स करेंगे अगर आप मैदा नहीं चाहते तो आप आटा भी ले सकते हैं आदा चमबच बेकिंग पॉडर कोकुनेट और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह मिक्स करने के बाद इस तरीके से हो चुका है अब मैंने यहां पर बेकिंग ट्रे ले ली है इसमें बटर पेपर लगा देंगे इस तरीके से एक स्पून लेकर जितना साइज आपको रखना है बड़ा छोटा इपना लेकर इसको पहले हम लड्डू की शेप दे देंगे इस तरीके से और फिर हम इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और फिर हम इसको ग्रीटिट कोकोनेट में मिक्स कर देंगे लोट्रे में रब देंगे फिर हम इसको जबागे लोगा जब कि बंपको अड़को कर देंगे बंपको गुम में रखको खु़ाई बंपको अब़ाई जयको जरे बंपको लुड़ा बंपको अब़ाई आर देकर देखना की बल्सराई झाल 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 झाल